एक काम कर लेते हैं कि जितनी रेंज में हमें नमबर चाहिए वो रेंज हम सेलेक्ट कर लेते हैं देन टाइप करते हैं एक्वल और यहां पर हम लिखते हैं रेंड बिट्विन यह फार्मूला लेते हैं दबाके कंट्रोल के साथ एंटर दबाते हैं जैसे कंट्रोल के साथ एं करेगा तो अब हम क्या करते हैं कि यह पूरी रेंज को हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरीके से थोड़ा सा आगे की तरफ ले लेते हैं क्या करेंगे और यहां पर डेट कर आएंगे और यहां पर अगें चेंज करेंगे नेक्स्ट वीक का पूरा सेलेक्ट कर दिया है रूल को क्लियर करते हैं और फिर अब दोस्तों मैं विना सिंग आपका टेक गुरू लेकर आयों नॉलिग से भरपूर एक और वीडियो आपके लिए दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक्सल में कंडिशनल फॉर्मेटिंग किस तरीके से कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग कुछ नंबर को जन्रेट कर लेते हैं नंबर को जन्रेट करने के लिए फार्मूला हम लोग यहां पर यूज करेंगे लिखेंगे इक्वल और इस फार्मूला को यूज करने 90 के बीच के जो number है वो हमें generate कराने है इतना करने के बाद हम यहाँ पर enter ना दबाके control के साथ enter दबाते हैं आपको numbers की कुछ इस तरीके से series मिल जाएगी यह series अभी formula based पे है तो इस पे हम इनकी values को ले लेते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे यहाँ पे सबसे बहले control C से इसे copy क कर लेंगे यहाँ पर देखिए एक आपको rail दिख जाएगी इस तरीके से dotted dotted इसका मतलब यह हमारा copy हो चुका है और paste के इस icon पर क्लिक करके यहाँ पर paste values यह जो values वाला है इस पर क्लिक कर देंगे तो इस तरीके से आप देखेंगे यहाँ से formula चला गया है और यह value अब हमारी सीधे सीधे हमें मिल रही है डी सेलेक्ट करने के लिए control D का प्रेस करेंगे तो यह selection हमारा हट जाएगा अब हम लोग देखते है कि conditional formatting हम कैसे कर सकते जिसे यह value हमने ली यहाँ पर आपको home tab में ही यहाँ पर conditional formatting का option दिख रहा है इस पर highlight cell rule अब यहाँ पर एक option आपको दिख greater than greater than greater than पर click करेंगे अब मान लीजे हमें एक ऐसा number पता करने हैं जो 60 से ज्यादा हो तो जैसे आप 60 प्रेस करेंगे और ok करेंगे तो यहाँ पर देखिए वो number हमारे select हो गए हैं जो 60 से ज्यादा है जैसे 81 68 61 यह सारे number यहाँ पर हमको मिल गया है जो 60 से ज्यादा इस rule को clear क पर क्लिक कर दें पूरी सीट के रूल क्लियर हो जाए यह जो selected पार्ट उसके लिए आप कर दें तो इस तरीके से हम रूल को clear कर देते हैं इसके अलावा यहाँ पर और भी option है जैसे अगर हम यहाँ पर greater than ही करते हैं और इसे हम 60 ही लेते हैं यह हमने 60 लिया यहाँ पर अलग में चेंज नहीं वाट वाट रेड़ हो गया आपका इसी तरीके से रिड़ बॉरडर करना है तो यह देखे टेक्श आरा वैसे राज सिर्फ जो है जो हमारे नंबर 60 से बड़े हैं उनका बॉरडर रेड़ हो गया इसी तरीके से आप कस्टम फॉर्मेट भी कर सकते हैं प्य सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो यहां मोर कलर पर आके आप उस तरीके का कलर कोई अपने कोडिंग दूसरा भी ले सकते हैं तो यह बैग्ग्राउंड का कलर था इसी तरीके से सब्सक्राइब कर सकते हैं तो इस तरीके से आप अपना कस्टम फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं जिसके तो आप कैसे भी उन्हें फेल कर सकते हैं इस तरीके से भी आप कर सकते हैं तो यह देखे पूरा क्लियर हो जाए सेलेक्टिट से हमने क्लियर कर दिया नेक्स आता है लेस्ट ने अब लेस्टें में जैसे 60 से उपर के हमने नंबर कहते हैं अब आप चाहते हैं कि दो नंबर के बीच का कोई नंबर हमें चाहिए तो आमने कहां कि हमको जो है 50 से लेके 75 के बीच की जो नंबर है वो हमारे सेलेक्ट हो जाए तो यह देखे यहां पर हमारे अभी हमने रूल कुराना क्लियर नहीं किया थे इसलिए यह चीज़े आ रही है तो यह द्यान रखना है पिछला रूल आप क्लियर कर दिए देन ने को इंप्रिमेंट करें तो वह हमारे रेड़ कलर में सौट हो जाए तो इस तरीके से आपके वो नंबर हійсь्ट न online हम में यह दू मुझे हो जाएगा अब इसी तरीके से अगर हम एक कुछ बूल से चाहते हैं कि कुछ इस्पेस्विक नंबर हो वो जो है यहां पे शे लेक्ट हो जाए कि जहां जहां जह तरीज में 69 होगा देखे वो सेलेक्ट हो गया है इसी तरीके से उसका कलर चेंज हो गया है अब यहां पर हम देखते हैं टेक्स्ट तो अगर हमारा यहां पर किसी भी सेल में कोई टेक्स्ट लिखा हुआ होगा इस लिए पार्फिदे पर आते हैं तो यहां पर आते हैं कर देते हैं अब देख्य इस एंच में बहुत सारा टेक्स आप मानली यह बहुत सारा डेटा हूँ आपके पास और आप महाँ पर search करना जाते है text कहाँ कहाँ है देखना चाहते है तो यहां से आके आप करदे text that contain अब यहां पर आप नाम डाल दीजी क्या कौन सा text आप चाहते है यहां पर जैसे हम ने कह दिया आकास, यह हमने text कहा, कि कहाँ कहाँ पर तो इसमें प्रकास को अगर को यहरा चाहा है यहां को double नाम अगर आपको यह देखना है कि कोई टॉर्ट की जो है कहीं पर रहे हैं तो उसको सबस्क्राइब के लियुक्त chỉस यहां पर यहां पर देट करने का यहां पर बता घो डियेक ओलने के डिरेट इड़ करेंगे एक देट हमें बढाना है तो हम यहां पर कैड़े खरेंगे कहां तक हम को यह सिरीज ले जानी है तो सपोच करिए कि हमें ले जाना था इसे एक थर्टी वन टू थौजन टॉन्ट फोर तक तो जैसे इसे हम करेंगे ओके तो यह देखे हमारी डेघ यह आ गई है यह एक्शुलिय जो है भी फॉर्मेट इसका है वह है सबसे पहले मन्त है फिर डेट है फिर इएर है इसको हम फॉर्मेट चेंज भी कर सकते हैं, अगर फॉर्मिट चेंज करना है, तो उसके लिए भी तरीका हम बता देते हैं, उस रेंज को आप सेलेक्ट कर लीजिए, तो जैसे यहां पर भी MMDDYY लिखा हुआ है, तो इसे आप DD-MM-YYYY कर लेंगे, तो यह देखें, आपका फॉर्मेट चेंज होगे, इस तरीके डेट का फॉर्मेट आप अपने एकॉर्डिंग मैनेज कर सकते हैं, अब इस डेट में आपको जो भी सर्च करना है, ऐसा करते हैं कि इसमें कुछ हम इस मैने से पहले की भी डेट ले लेते हैं, तो इस पूरी सीरीज को हम थोड़ा सा बीच में ले आते हैं, तो यहां से इसे कट कर लेते हैं, और इस जिखे पे ले आते हैं, कॉलम को थोड़ा बढ़ा कर लेते हैं, जिससे हमको डेट पूरी दिख जाये, औ तो यहां से तो आगक सी को सर्च करने में हैलक करेगा अब हम क्या करते हैं कि यह पूरी एकर यहां पर पर क्लिक करते हैं और यहां पर यहां पे डeard यहां पर ले लेते हैं इस मंत का तो एक आठ या आठ एक दोगजार चौविस और इस डेट को हम यहां से हटा के यहां पर रखते हैं और थोड़ा सा पहले ले लेते हैं और इसके बाद यहां पर आके थोड़ा सा इसे आगे की तरफ ले लेते हैं इस तरीके से थोड़ा सा आगे की तरफ ले लेते हैं फॉर्मेट हम वापस फिर से सही करना है तुम क्या करेंगे control के साथ one press करेंगे और यहाँ पर date custom पर आएंगे और यहाँ पर again change करेंगे dd slash mm slash y y y y okay कर देंगे तो यह हमारा इस तरीके से कुछ आ गया अब यहाँ पर हम आएंगे custom format में और यहाँ पर date अपर yesterday जैसे हम करेंगे okay करेंगे तो यह देखी yesterday आज जो है 11 तारिक है यह 10 तारिक का date हमको दिखा रहा है इसी तरीके से यहाँ पर date occurring में आके हम today कर देंगे तो यह देखी हमारे पर today और कल दोनों का दिखा रहा है क्योंकि हमने formula यहाँ पर clear नहीं किया था तो यहाँ पर rules को आके clear कर देंगे अब आके अगर हम यहाँ पर करते हैं today तो यह देखे today का दिखा रहा है अगर आप कर देंगे tomorrow तो tomorrow का देखी दिखाएगा अगर in last seven days तो यह देखे इसमें last seven days करती है last week अगर हम कर देंगे इस तरीके से ये week को calculate करता है इसी तरीके से अगर आप करते दिस week तो ये देखे यहाँ पर आ जाएगा इस हफ्ते का जो भी है वो select दे 11 से लेके आगे तक आपका this week select कर रहा है अगर आप next week कर देंगे तो ये देखे ये नीचे आएंगे तो ये देखे इसने next week का पूरा select कर दिया है रूल को clear करते हैं और फिर आते हैं date पे और यहाँ पे हम आते हैं last month तो ये जो है आपको देखे यहाँ से last month के जो भी days है उनको select कर देगा तो ये आपका date के according बहुत अच्छा जो है formula जो है जो आपको जो है अलग-अलग तरीके से values को highlight कर देता है इसी तरीके से this month चाहिए तो आपने ये किया तो this month की जो date होगी वो आपको मिल जाएंगे next month कहेंगे तो next month की date आपको मिल जाएंगे तो इस तरीके से आप जो है date पे भी ये custom formatting कर सकते हैं इसी तरीके से date के बाद duplicate values अगर आपको जैसे suppose करीए ये पूरा data है और इसमें आपको find करने duplicate values को highlight करना है तो यहाँ ये duplicate values के click कर दिए तो ये देखे जो जो value आपकी duplicate हैं उनके साथ ये देखे यहाँ पे highlight हो गया है इसी तरीके से आप अगर जो है यहाँ पे duplicate values के जिए के unique values कर दिए तो unique में जो जो unique होगा वो सब select हो जाएगा ठीक है तो पहले हम यहाँ से formula को clear करते हैं clear करते हैं अब हम लगाते हैं unique value का formula तो duplicate के जिए unique कर देखे यहाँ जो जो चीजे unique थी उसने यहाँ पे highlight कर दिया तो यह text और number दोनों को इस तरीके से आपको highlight करके बता देगा तो इस तरीके से आप highlight cell rule का use करके अलग-अलग तरीके से work कर सकते हैं अब यहाँ पे हम एक देख लेते हैं कि top bottom rules के हैं जैसे अगर आपको यह जो numbers दिये हो हैं इसको clear कर लेते हैं इन numbers में आपको top 10 item चाहिए तो आप यहाँ से top 10 पे click करेंगे तो जो भी top 10 के item हैं जो mask एक और जबसे ज़्यादा number है और top 10 पे हैं वो आपको यहाँ पे select को के मिल जाएंगे जो कई बार होता है कि आपको बहुत सार डेटा होता है top 5, top 10, top 20 search करना होता है तो आप यहाँ बस number दीजे आपको वो चीज यहाँ पे मिल जाएगी इसी तरीके से top 10 जैसे है उसी तरीके से आपको यहाँ पे top 10% यानि कि आप यह total का percent निकालेगा और उसमें से जो 10% में आ रहे होंगे उनकी list आपको मिल जाएगे जो 5% में देखेंगे तो वो list आपको यहाँ पे मिल जाएगे तो यह percent के एक ओर्डिंग निकाल देगा इसी तरीके से अगर आपको चाहिए bottom 10 bottom 10% average, मैं लिए above average इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि below average मिले तो यहाँ क्लिक कर देंगे तो जो average होगा इन numbers का उसके नीचे के जितने होंगे उनका यहाँ पे आपको value mark हो जाएगी highlight हो जाएगे इसी तरीके से आप अगर data bars को यूज कर सकते हैं तो data bars कैसे यूज कर सकते हैं उसके लिए एक हम ऐसा करते हैं कि value को एक हम अलग रो में ले लेते हैं जिससे आपको समझ में यहाँ पर आप यहां पर जैसे आपको value की जो strength है उसके आपको color देखना है तो यहां पर क्या हुआ देखिए 62 है इसका बार यहां तक जा रहा है यह कम है तो इसका बार 13 दिफ्रेंस है तो थोड़ा सा जो है यहां पर इस तरीके से सारा जो है आप बार कर देखते ही समझ जाएंगे कौन नंबर बड़ा है को नंबर छोटा है तो इ यहां पर देखिए solid color यह आपके gradient में थे अगर आप solid color चाहते हैं तो यहां से आप क्लिक करके solid color ले तो देखिए इस तरीके से यह आएगा अगे रूल को हम करते हैं clear और आते हैं अगले पर तो यहां से आप जो है color color scale जानि कि जैसे color आपका change होगा उसकी scaling यानि कि dark और light बढ़ता या गड़ता चला जाए तो यह देखिए आपका जो है एक तरीके के जो हम करते color एक जैसा है हलका से चेंज है जैसकी 80 और 79 में हलका से color चेंज हुआ है बाकी यह देखिए तो इस तरीके से color पहले टेक बन जाता है different color इलर नंबर के recording तो यह झाल कर सकते हैं इसी अजजी तरीके से आप आइकन से नहां थे साकते हैं तो हम यहन पहां जो भी आइकन सेट आप देंगे उसके recording यहां पह वह आपको लिक जाएं ये दिखे हैं से 12345 के अगली रेंज का जो है देखिए आल्ग जो है चैन्ज को गया उसके अगली विशन की है क्या किया है 1234 5 5 तक एह रेंज उसके बाद अगला 5 जो हुआ उसकी एक रेंज 1 फिर अगला पार्ष जहन fuss ने differentiate करके दे दिया यहाँ पर आइकन भी कर सकते हैं यहाँ पर आइकन पर आइकन नहीं यह से stripped के अर्ड आइकन चाहते हैं तो ऐसे आप लगा सकते हैं तो यह देखिये जिसकी जैसे एक बिल्गुल नीकम तो यहाँ पर कुछ नहीं है दो में कुछ नहीं है तीन में कुछ नहीं, पाँच में थोड़ इसी strength आई फिर 6 में वही चल रहा है, एक जैसा फिर 6 के बाद, 10 के बाद देखे, बढ़ेगा इस तरीके से सबसे जादा strength हो, सबसे कम strength की जीजों को आप देख सकते हैं, आप किस तरीके से आप conditional formatting अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं, रूल क्लियर करने के लिए, simply select या आप देख पूरी seat camp को रूल क्लियर करने हैं, तो clear rule entire seat हम कर सकते हैं, तो इस तरीके से आप इसको अपने accounting manage कर सकते हैं, conditional formatting अपने work में यूज कर सकते हैं, अगले वीडियो में कुछ और इसी तरीके की instructing चीजें हम लोग जानेंगे, वीडियो अच्छा लगा हो, तो please like, share, subscribe करना मत भूलिएगा, मिलते हैं, अगले वीडियो में कुछ और इसी तरीके के trip और tricks के साथ में, thank you. एसी फजidadמה केश और इसी तरीके के मज़िएगाओ लाजिएा, अभले बासरा, पर गगास मिल हम पत।ॉ कि आपे और इसी तरीके कि अपका handler बाहतмен लुज हम गवा algorithms वीचित के लिएरेmostरें और डिरेका मिलते हैं, तरीके की सब्रें से thoroughदी कृते हैं, झाल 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 झाल